Hello, good morning all of you. मैं विवेक कुमार रोजाना की तरह लेकर उपस्थित हूँ today current affairs GK MCQs। आज 16 मई 2020 वार शनिवार के करंट अफेयर की हम बात करते हैं। साथियों, आज का करंट अफेयर शुरू करने से पहले हम बात करते हैं कल के हमारे पूछे गए क्वेश्चन की, क्वेश्चन ऑफ द डे की। लास्ट डे जो हमने क्वेश्चन पूछा था उस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस किया जाए तो लास्ट डे हमने क्वेश्चन पूछा था कि कोविड उन्नीस महामारी को लेकर भारत की प्रतिक्रिया के लिए किस देश के राष्ट्रीय सार्वजनिक स्वास्थ्य संस्थान ने तीन पॉइंट छः मिलियन डॉलर प्रदान किए हैं? Option A America, option B Japan, option C चीन और ऑप्शन डी इजराइल। तो साथियों, इस समय पूरे विश्व में कोरोना वायरस महामारी यानी कि कोविड उन्नीस चल रही है। कोरोना वायरस महामारी के मद्देनज़र अमेरिका की राष्ट्रीय अमेरिका की राष्ट्रीय सार्वजनिक स्वास्थ्य संस्थान ने तीन पॉइंट छः मिलियन डॉलर भारत को की प्रतिक्रिया की सहायता के लिए प्रदान किए हैं। तो ऑप्शन राइट आंसर है America, option A right answer है। और वित्त पोषण की यह प्रारंभिक किस्त भारत को सार्स कोव टू परीक्षण के लिए प्रयोगशाला क्षमता बढ़ाने के भारत के प्रयासों को मजबूत करने और समर्थन करने में मदद करेगी। तो ऑप्शन ए राइट आंसर था हमारे कल के उत्तर का। और साथियों, हमें बहुत ही अच्छा लगा, एक कमेंट आया, आप वीडियो पूरा देखिए, पूरा वीडियो देखकर कमेंट जरूर कीजिए और आज का क्वेश्चन ऑफ द डे जरूर देखिए। तो इसके लिए Complete Video देखिए और मॉर्निंग सवा पाँच लाइव हमारा वीडियो चलता है तो तब भी आप देख सकते हैं और मेरे साथ चैट कर सकते हैं लाइव। बेहतर काम न करने की वजह, बेहतर काम न करने की वजह या वक्त न होने का बहाना मत बनाइए। बेहतर काम न करने की वजह या वक्त न होने का बहाना न बनाइए, क्योंकि आपका दिन भी चौबीस घंटे का ही होता है और सफल लोगों का भी दिन भी चौबीस घंटे का ही होता है। तो साथियों, हमारे इस चौबीस घंटे में से बीस मिनट निकाल कर हम शुरू करते हैं आज का हमारा करंट अफेयर्स जी के क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से। विश्व स्तर पर हर साल अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस यानी कि इंटरनेशनल फैमिली डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए दस मई को, ऑप्शन बी पंद्रह मई को, ऑप्शन सी बीस मई को और ऑप्शन डी पच्चीस मई को। साथियों, विश्व स्तर पर हर साल अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस यानी कि इंटरनेशनल फैमिली डे मनाया जाता है पंद्रह मई को। ऑप्शन बी राइट आंसर है। फैमिली डे मनाया कब जाता है? पंद्रह मई को। और यह दिन परिवारों के महत्व और परिवारों के विकास में अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की भूमिका के बारे में जागरूकता फैलाता है।
साथियों, एक खुशहाल परिवार और स्वस्थ परिवार एक सहायक समाज के लिए, लिए बनता है, जो बदले में राष्ट्र के बेहतर नागरिक बनाता है। एक खुशहाल और स्वच्छ और सुंदर स्वस्थ परिवार ही एक राष्ट्रीय निर्माण में बेहतर नागरिक बनाता है। साथियों, बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस यानी कि इंटरनेशनल फैमिली डे की। इंटरनेशनल फैमिली डे की बात की जाए तो अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने 9 दिसंबर उन्नीस सौ निवासी के चौवालीस बटे बयासी के प्रस्ताव में परिवारों को अंतर्राष्ट्रीय वर्ष की घोषणा की। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में महासभा ने एक प्रस्ताव में हर साल 15 मई को इंटरनेशनल फैमिली डे के रूप में मनाने का फैसला किया। इंटरनेशनल फैमिली डे यानी कि परिवारों का दिन। संयुक्त राष्ट्र को जो उद्देश्य था, इस उद्देश्य क्या था कि दुनिया भर में परिवारों के बेहतर जीवन स्तर और सामाजिक प्रगति के लिए लोगों को प्रोत्साहित करना। ये स्तर था, बेहतर स्तर था, उद्देश्य था संयुक्त राष्ट्र संघ का, जो कि अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस के बारे में था। यह दिन कौन सा अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस आर्थिक और सामाजिक संरचनाओं के संशोधित करने पर केंद्रित है, जो दुनिया के विभिन्न हिस्सों में पारिवारिक इकाइयों की स्थिरता और संरचना को प्रभावित करते हैं। तो ये था अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस, इंटरनेशनल फैमिली डे 15 मई को। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या दो, न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी कि एनडीबी द्वारा भारत को आपातकालीन सहायता कार्यक्रम के लिए कितने बिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण मंजूर किया गया है? ऑप्शन ए एक बिलियन, ऑप्शन बी दो बिलियन, ऑप्शन सी तीन बिलियन और ऑप्शन डी चार बिलियन। साथियों, न्यू डेवलपमेंट बैंक और ब्रिक्स के द्वारा आपातकालीन यानी कि भारत को आपातकालीन सहायता कार्यक्रम के तहत कितने मिलियन डॉलर, बिलियन डॉलर अमेरिकी ऋण मंजूर किया गया है? एक बिलियन अमेरिकी डॉलर। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है एक बिलियन अमेरिकी डॉलर। और यह जो आपातकालीन सहायता कार्यक्रम है, आपातकालीन सहायता कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? कोविड उन्नीस को फैलने से रोकने के साथ साथ इस महामारी से होने वाले मानवीय, सामाजिक और आर्थिक नुकसान को कम करने के भारत सरकार के प्रयासों में सहयोग करना। साथियों, कोविड उन्नीस से लड़ने के लिए अपने सदस्य देशों की मदद करने की दिशा में एनडीबी का न्यू डेवलपमेंट बैंक का यह दूसरा आपातकालीन सहायता कार्यक्रम है। यह आपातकालीन जो सहायता कार्यक्रम है यह भारत में जरूरी स्वास्थ्य देखभाल संसाधन प्रदान करने और सामाजिक सुरक्षा घेरे को मजबूत करने में मदद करेगा। इसके अलावा यह आर्थिक और सामाजिक सुधार में भी भारत का सहयोग करेगा। साथियों, बात करते हैं न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी कि एनडीबी की। एनडीबी की बात की जाए तो एनडीबी न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसे पहले ब्रिक्स बैंक के औपचारिक नाम से भी जाना जाता था, ब्रिक्स क्या है? ब्रिक्स सदस्य यानी कि ब्राजील, रूस, भारत, चीन और साउथ अफ्रीका, ये पांच देश मिलकर ब्रिक्स सदस्य हैं जो ब्रिक्स बनाते हैं। इस जो न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है इसको पहले किस नाम से जाना था, जाता था? ब्रिक्स बैंक के नाम से। और ब्रिक्स समूह के देशों द्वारा स्थापित किए गए एक नए विकास बैंक का ये आधिकारिक नाम है। इसकी स्थापना की बात की जाए, किसकी? न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना की, तो 2014 के ब्रिक्स सम्मेलन में 100 अरब डॉलर की शुरुआती अधिकृत पूंजी के साथ नए विकास बैंक की स्थापना का निर्णय किया गया था। वर्तमान में इसका मुख्यालय चीन के शंघाई में है और इसके अध्यक्ष के वी कामत है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या तीन, ग्रेमी पुरस्कार जीतने वाली सोल सिंगर बेट्टी राइट का निधन हो गया है। उनका मूल नाम क्या है? Option A Adam Boren, option B Bessie Regina Norris, option C Hillary Clinton और ऑप्शन डी जॉन रिदम। साथियों, अभी हाल ही में सिंगर बेट्टी राइट का निधन हो गया है और बेट्टी राइट किस पुरस्कार की विजेता थी? ग्रेमी पुरस्कार की। तो उनका जो मूल नाम था, मूल नाम था Bessie Regina Norris. Bessie Regina Norris इनका मूल नाम था। तो option B right answer Bessie Regina Norris. साथियों, Betty Wright, singer Betty Wright R and B यानी कि रिदम एंड ब्लूज गायक, गीतकार और बैकग्राउंड गायक है। साथियों, बेट्टी राइट को तेईस वर्ष की आयु में अपने सर्वश्रेष्ठ गीत वेयर is the love के लिए अपना पहला ग्रेमी पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या चार, भारतीय रेलवे ने यात्रियों को ट्रेन में यात्रा करने के लिए किस ऐप को रखना अनिवार्य कर दिया है? Option A Aarogya Setu, option B voice detector, option C corona Kavach और ऑप्शन डी एग्जिट ऐप। तो साथियों, भारतीय रेलवे ने यात्रियों को ट्रेन में यात्रा करने के लिए आरोग्य सेतु ऐप को अनिवार्य कर दिया है। Option A right answer Aarogya Setu. और रेलवे के अनुसार अब यात्रियों के लिए यात्रा शुरू करने से पहले अपने मोबाइल फ़ोन में आरोग्य सेतु ऐप को डाउनलोड करना अनिवार्य हो गया है। आरोग्य सेतु ऐप की बात की जाए तो आरोग्य सेतु ऐप भारत सरकार द्वारा लॉन्च की गई आधिकारिक कोविड उन्नीस ट्रैकिंग ऐप है। इसे इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन द्वारा स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के सहयोग से विकसित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या पाँच, किस देश ने सोशल डिस्टेंसिंग के लिए I feel you bracelet विकसित किया है? Option A America, option B चीन, ऑप्शन सी इटली और ऑप्शन डी साउथ अफ्रीका। साथियों, सोशल डिस्टेंसिंग कोविड उन्नीस यानी कि कोरोना वायरस उन्नीस के चलते हुए सोशल डिस्टेंसिंग को बढ़ावा देने के लिए I feel you bracelet जो विकसित किया है वो विकसित किया है चीन ने, तो सॉरी विकसित किया है इटली ने। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है इटली।
साथियों, यह जो ब्रेसलेट है यह जेनोवा, इटली के जेनोवा स्थित इटालियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी कि आईआईटी ने विकसित किया है यह ब्रेसलेट। और यह ब्रेसलेट उपयोगकर्ता को सोशल डिस्टेंसिंग नियमों का पालन करने में मदद करेगा। और इस ब्रेसलेट को कोरोना वायरस लॉकडाउन में सुरक्षा के उपायों के रूप में विकसित किया गया है, जिनमें धीरे-धीरे छूट दी जा रही है। साथियों, बात करते हैं आईफिल ब्रेसलेट के बारे में। तो आईफिल ब्रेसलेट जो है, यह ब्रेसलेट केवल एक रेडियो सिग्नल का उपयोग करता है, जिससे दूसरे ब्रेसलेट के नज़दीक आने का पता चल जाता है। हालांकि यह जीपीएस का इस्तेमाल नहीं करता है, जिसके कारण उपयोगकर्ता की लोकेशन को ट्रैक नहीं किया जा सकता है। और यह तभी संकेत देकर याद दिलाएगा जब सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन नहीं किया जा रहा होता है। अगर पालन किया जा रहा होता है तो इस ब्रेसलेट में आपको किसी प्रकार का वॉइस नहीं आएगा, रेडियो का सिग्नल नहीं मिलेगा। अगर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं किया जा रहा है तो इस ब्रेसलेट के द्वारा सोशल डिस्टेंसिंग जो है उसका मैसेज मिल जाएगा। साथियों, इटली की बात की जाए तो इटली के राष्ट्रपति है सर्जियो मैटरेला ट्रेडिंग और इटली की राजधानी है रोम। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या छः, विश्व आर्थिक मंच यानी कि डब्ल्यू ई एफ द्वारा भारत को वैश्विक एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2020 में कौन से स्थान पर रखा गया है? ऑप्शन ए सत्तरवें, ऑप्शन बी बहत्तरवें, ऑप्शन सी चौहत्तरवें और ऑप्शन डी छिहत्तरवें। साथियों, एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स की बात की जाए तो एनर्जी ट्रांजिशन जो इंडेक्स है इसमें भारत को कौन से स्थान पर रखा गया? चौहत्तरवें स्थान पर 2020 में। 2019 में कौन से स्थान पर था? छिहत्तरवें स्थान पर भारत। तो 2020 में भारत ने दो स्थान की छलांग लगा ली और भारत कौन से स्थान पर पहुंच गया है? चौहत्तरवें स्थान पर। और भारत ने आर्थिक विकास, ऊर्जा सुरक्षा और पर्यावरणीय स्थिरता के सभी प्रमुख मापदंडों में सुधार करके दो स्थान की छलांग लगाई है। साथियों, इसमें बात की जाए तो टॉप जो एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स है इसमें टॉप पर कौन है? स्वीडन, दूसरे नंबर पर स्विट्जरलैंड और तीसरे नंबर पर फिनलैंड, और इंडिया की रैंक सेवेंटी फोर्थ। साथियों, यहाँ पे दो चीज़ें आती है, एक तो आती है विश्व आर्थिक मंच यानी कि डब्ल्यू ई एफ और दूसरा आता है वैश्विक एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2020। सबसे पहले हम बात करते हैं ई टी आई यानी कि एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स की। साथियों, एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स ई टी आई एक तथ्य आधारित रैंकिंग है जो नीति निर्माताओं और व्यवसायों को एक सफल ऊर्जा ट्रांजिशन के लिए योजना तैयार करने में सक्षम बनाता है।
साथियों, यह सूचकांक जो है यानी कि एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स आर्थिक विकास और विकास, पर्यावरण स्थिरता, ऊर्जा सुरक्षा, सुरक्षित टिकाऊ, सस्ती और समावेशी ऊर्जा प्रणालियों में ट्रांजिशन के लिए उनकी तत्परता के आधार पर अपने ऊर्जा प्रणालियों के वर्तमान प्रदर्शन पर 115 अर्थव्यवस्थाओं का आकलन करता है। बात आती है दूसरी डब्ल्यू ई एफ यानी कि विश्व आर्थिक मंच की। विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, जिसकी स्थापना जनवरी 1971 में की गई थी और इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। वर्तमान में इसके संस्थापक और अध्यक्ष कौन है? क्लाउस स्वाब। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन संख्या सात। विश्व व्यापार संगठन के प्रमुख रॉबर्ट अजेवेदो 31 अगस्त को अपने पद से हट जाएंगे। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन ए एक जनवरी उन्नीस सौ नब्बे, ऑप्शन बी एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे, ऑप्शन सी एक जुलाई उन्नीस सौ नब्बे और ऑप्शन डी एक जुलाई उन्नीस सौ पचानवे। साथियों, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी? एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर है एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे। बात करते हैं विश्व व्यापार संगठन और दूसरी रॉबर्ट अजेवेदो के बारे में। तो विश्व व्यापार संगठन जिसकी स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है? स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। स्विट्जरलैंड के जिनेवा में विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय और वर्तमान में इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी है? एक सौ चौंसठ। साथियों, दूसरी बात आती है हमारे पास कि रॉबर्ट अजेवेदो कौन है। तो रॉबर्ट अजेवेदो 2003 में विश्व व्यापार संगठन के प्रमुख बने थे। ये ब्राजील के बासठ वर्षीय राजनयिक हैं जिनका चार वर्षीय कार्यकाल सितंबर 2021 को समाप्त होने वाला था, लेकिन अब वह कुछ सालों से अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से बनाए जा रहे गहन दबाव में आकर अपने कार्यालय में कटौती कर रहे हैं। सो, साथियों, डोनाल्ड ट्रंप ने जिनेवा स्थित व्यापार निकाय पर अमेरिका विरोधी पूर्वाग्रह और अन्य शिकायतों का आरोप लगाया है। इस वजह से यह इस अपने पद से इस्तीफा दे रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या आठ, निम्न में से किस सोशल मीडिया कंपनी ने स्थायी तौर पर अपने कर्मचारियों को वर्क फ्रॉम होम की इजाज़त दी है? Option A WhatsApp, option B Facebook, option C Instagram और ऑप्शन डी ट्विटर। तो साथियों, work from home social media company किस कौन सी है? ट्विटर, जिसने ये इजाज़त दी है। यह ट्विटर का लोगो है, लोगो ट्विटर का। ट्विटर है, ट्विटर हैंडल जो है उसने किसने वर्क फ्रॉम होम की इजाज़त दी है और ये एक सोशल मीडिया कंपनी है। ट्विटर ने स्थायी तौर पर अपने कर्मचारियों को वर्क फ्रॉम होम की यानी कि घर से काम करने की इजाज़त दे दी है। यह जो इजाज़त है इस कंपनी ने कोरोना महामारी फैलने के बाद सबसे पहले अपने कर्मचारियों को अनुमति दी है इस प्रकार की, और यह कोविड उन्नीस से बचने का एकमात्र उपाय सोशल डिस्टेंसिंग ही है। इसके की पालना करने के लिए इस प्रकार का निर्णय लिया गया है।
साथियों, जब तक कोरोना खत्म नहीं हो जाता तब तक ट्विटर के कर्मचारी अपने घर से काम कर सकेंगे। बात करते हैं ट्विटर की, तो ट्विटर की स्थापना 21 मार्च 2006 को की गई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है? संयुक्त राज्य अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया में। इसके संस्थापक है Jack Dorsey, Evan Williams, Noah Glass और ज़्यादा। और वर्तमान में इसके सीईओ 30 सितंबर 2015 से कौन है? Jack Dorsey. Next question संख्या 9, निम्न में से किसके द्वारा चावल निर्यात को प्रोत्साहन देने के लिए चावल निर्यात संवर्धन मंच यानी कि राइस एक्सपोर्ट प्रमोशन फोरम की स्थापना की गई है? ऑप्शन ए भारत सरकार, ऑप्शन बी कृषि विभाग, ऑप्शन सी नीति आयोग और ऑप्शन डी सुप्रीम कोर्ट। साथियों, चावल निर्यात की बात की जाए तो चावल निर्यात को प्रोत्साहन देने के लिए चावल निर्यात संवर्धन की जो स्थापना की है वो स्थापना की है भारत सरकार, इंडियन गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, भारत सरकार ने चावल निर्यात संवर्धन मंच की स्थापना कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात संवर्धन विकास प्राधिकरण यानी कि agriculture and processed food export promotion development authority यानी कि एपीडा के तत्वावधान में की गई है। एपीडा का जो फुल फॉर्म है क्या है, सुन लीजिए साथियों, agricultural and processed foods export promotion development authority, कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात संवर्धन विकास प्राधिकरण। बात की जाए चावल निर्यात संवर्धन मंच की, तो चावल निर्यात जो संवर्धन मंच है उसकी बात करें तो साथियों एपीडा की फुल फॉर्म तो यह है, कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात संवर्धन विकास प्राधिकरण, agriculture and processed foods export promotion development authority यानी कि एपीडा। और R E P F rice export promotion forum वैश्विक बाजार में चावल के निर्यात को विशेष रूप से बढ़ाने के लिए चावल के निर्यात की पूरी उत्पादन आपूर्ति श्रृंखला के लिए हितधारकों की पहचान करने, दस्तावेज पहुंचाने और सहयोग स्थापित करने के लिए उपयोगी कदम उठाएगा। साथियों आर ई पी एफ इसके अलावा यह उत्पादन और निर्यात से संबंधित घटनाक्रमों की निगरानी, पहचान और पूर्वानुमान के साथ साथ अन्य जरूरी नीतिगत उपायों को भी आगे बढ़ाएगा। इसके अलावा आर ई पी एफ में चावल उद्योग के प्रतिनिधि, एपीडा, निर्यातक, वाणिज्य मंत्रालय, कृषि मंत्रालय और प्रमुख चावल उत्पादक राज्यों जैसे पश्चिम बंगाल, पंजाब, तेलंगाना, हरियाणा, असम, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश के अधिकारी भी शामिल होंगे। साथियों नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या 10, वित्त मंत्री की घोषणा के अनुसार सरकारी खरीद की सीमा क्या है जिसके लिए वैश्विक निविदाएं बंद कर दी जाएंगी? Option A 100 crore, option B 200 crore, option C 300 crore, option D 400 crore. तो साथियों वित्त मंत्री, वित्त मंत्री वर्तमान में कौन है? निर्मला सीतारमण। उनकी घोषणा के अनुसार सरकारी खरीद की सीमा क्या कर दी गई है? 200 करोड़ रुपए। ऑप्शन बी राइट आंसर है, 200 करोड़ रुपए तक की सरकारी खरीद में वैश्विक निविदाओं को स्वीकार नहीं किया जाएगा। साथियों केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने यह घोषणा प्रधानमंत्री द्वारा शुरू की गई, प्रधानमंत्री को नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू की गई आत्मनिर्भर भारत योजना पैकेज के विवरण की रूपरेखा में दी है। यह एमएसएमई के लिए अनुचित विदेशी प्रतिस्पर्धा को कम करेगा और मेक इन इंडिया पहल का समर्थन करेगा। तो ये था आज का हमारा करंट अफेयर्स जी के क्वेश्चन संख्या 10 तक। और अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे क्या है कि भारत में कोविड उन्नीस मरीजों की जांच हेतु किस नाम की परीक्षण मशीन को राष्ट्र को समर्पित किया गया है? Option A corona 1900, option B corona 2019, option C corona 3200 और ऑप्शन डी कोरोना 6800। और साथियों इस क्वेश्चन का आंसर आपको Comment box में देना है या मॉर्निंग सवा पाँच बजे लाइव मेरे साथ आप चैट करते हुए भी इसका आंसर दे सकते हैं। साथियों यदि हमारा video आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, क्वेश्चन का आंसर कमेंट जरूर करें, क्वेश्चंस का PDF डाउनलोड करें। PDF डाउनलोड करने का लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और इसके साथ ही हमारे YouTube channel UV Competitions को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much, धन्यवाद। स्टे होम, बी सेफ, घर पर रहे, सुरक्षित रहे, कोरोना वायरस महामारी से बचें। आपका दिन शुभ हो।